इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा आज कोरोना मरीजों की सरकारी ताइदा चालिस रही तो तीसरी लहर या तो फिर महाराश्ट से या केरला से आनी की वाद कही जारे कुछ लोगा ने तो इस पर भी सवाल खड़े करते हुए कहा के जब सबसे ज़्यादा लोग यूपी से मरे गए हैं इसके बावजूद भी वजिर आजम ने योगी हुकुमत की तारीव करते हुए कहा के बहुत अच्छी तरह से करोना पर काबू पाया है लेकिन कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है तो केरला और महराष्ट का नाम ही लिया जाता है क्या कोरोना भी किस रियासत भी किस पार्टी की हुकुमत देखकर आता है क्या है से सवाल भी अब आम की जैनिक से पुछाए जारे महराष्ट से आने वालों के लिए आर्टीपी से अर्टेस्ट को लाजिंग करार दिया गाया कोगनोले और कागवाडना के पर सकती से गाडियों की तफ्षीश की जारे है सकती के वावजूद भी कई लोग महराष्ट से बेलगाम अथनी है और गोवा के लिए आना जाना ग किया रही है हासिल इतला की मताविक देर राज चेक पोस्ट पर कुछ रुपया दे लेकर दाखला देने की खबर हासिल हो रही है क्या इस तरह की तफ्षीश पर पुलीस की नजर है ऐसा सवाल भी पूछा जा रहा है रियासत करनाटक भाजपा हुकुमत में वजिर आला तब्दीदी के बाद बेलगाम जला से चार जिलाई वजिरों को मौका मिलने की बात कही जाई वजिर आला बस और राजबों माई की वजारत में बेलगाम जला से भाल चंद जार कोई हुमेश कती अब है पाटिन और पी इस भीक मांगने वालों को गिरफतार कर रिहाबिलिटेशन सेंटर्स में रवानगी किये कुछ इसमें से मुझरिमाना किरदारें के पुलिस ने हवालत में ले लिया तो कुछ खास बाद बोकात मांतेज नगर में रवानगी किये हैं बेलगाम शहर और अतराफ में चूरी के वारदा तो में इजाफा ही होता जा रहा है शाहिए कोई दिन बेलगाम शहर और अतराफ में खुतरा हो जिस दिन चूरी नहीं हुए यहां तक के मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है बेलगाम वीर बदर नगर आजाद नग प्रश्री ने मुकम्मल जायजा लिया तप्षीर जा रही है आज रहमान फांडेशन बेलगाम और पूने की टीम ने मिलकर चिपलून में सैलाब की वज़े से भारी नुकसान हुआ है राहत के कामों को अंजाम दिया गया है यह सवाल इसलिए भी उट रहा है क्योंकि पिछले कुछ सालों में बाड जैसे हालात या बाड से लाकों लोग बेगर होते देखे जारें जमीन पहाड की सकनी की वारदातों में तेजी से इजाफा होता जा रहा है बेलगाम शहर और अतराव के साथ पूरत जिला भी हमेशा बाड की चपिट में आता रहता है गोकाज चिकोडी खाना पूर की कई नदिया हमेशा उफान पर रहती है जिसे हर साल लोगों को बेगर होना पड़ रहा है चीन वेस साल जो बाड आई है कहा जाता है कि एक हजार साल में इतनी बड़ी बाड नहीं आई थी लोग जहां थे वहीं फसका colonial हजारों लोग मारे आज भी भारत में से कई जगहें जहारों रोज लैंड़्य की वजजह से हाद से पेश आ रहे शायद द आस्मानी आफ़त लगातार बढ़ती जारी है लेहाजा इंसान को कुछ देर रुक कर सोचने की जोरूत है कहीं हम क्यामत के करीब तो नहीं एक हजार से जाइब साइंसानों ने आब हवा के खागजात पर दस्तगत करते हुए दुनिया को इशारा दिया है कि काइनात के तमाम इंसानों पर कुदरती आफ़त के पहाट तूटने वाले यह अर्टिकल बायो साइंस जनरल में अठाई जुले को शाया हुआ हुआ है इसी रिसाले ने आलमी मुस्मियती अमर्जंसी का एलान 2019 में किया था इसी तर आलमी स्था पर शाया होने वाली मैगजिन में सालों में अब तक के सबसे निचले सतर पर पहुंचिए मोस्मियाती तब्दिलियां इंतहाई निचले मियार पर पहुंचिए यह सार वो सीसी के निचले सतर पाइसे रिपोर्ट के मताबिक जो तफसिला बयान करी है कि इस तरह समंदरों को गर्ण करने का बास बन रही है गलोबल वर्मिंग की委 से मानसून की तरतीब में इंतहाई तबदिलियां देखे जा रहे हैं और नतिजह जो जो मौझूदा है उसी तरह से देखा जा रहा है या तो तवील सुके का मुकाबला करना पड़ रहा है या फिर बार जैसे मुस्पतों से अवाम को जानी-माली नुकसान से गुजरना पड़ रहा है दुनिया के तरक्किया अफ्ता मुल्क भी ग्लोबल वार्मिंग की वज़े से तबा होते देखे जा रहे चीन, अमरिका, ब्राजील, अलजरिया, जर्मनी, बेल्जियम, निदरलैंड कुदरत के सामने बेबस नजर आ रहे है लोगडाउन, कोरोना और अब और आबाड ने दुनिया को सोचने पर मजबूर कर दिया है समंदरों के बर्फ जो तक्रीब जिनिया में एक तर्क्याफ्रा तफ्रिदी की जा रहे है कहीं पर जंगलों में आग तो कहीं पर गर्मी का कहर तो बाड से बेताहशा जानुमार का नुकसान आखिर इसके लिए कौन ही नदार है चीन के जंग जाओ शहर में एक ही दिन में 624 मिली लिडर बारिश हुई जो एक साल में होती है बेल्जियम जर्मनी यूरोप और भारत में भी दो तिन दिन में ही मैंनों की बारिश गिरने की वार्दात अमल में आ रही है पड़ोस्वे को लापुर चिपडून में दूसरी परतवा शहर का बड़ा हिस्साट डूब गया सेंकड़ों द्याद बाड कि लहर चली है जिससे जंगलों में आग लग रही है पूरी काइनात मुसिवतों के घेरे में फस्ती जा रही है साइंसदान कुछ भी कह दे लेकिन तेज रफ्तार और एक दूसरे का हक मारकर दुनिया में हमेशा रहने की तर दिन रात दुनिया के महबत में दौड़ने वालो साइंस इसे ग्लोबल वार्मिंग या मौसमियती तबदिलिया के है काई से बेवस नजर आ रहा है पिछले कुछ अरसे से देखा जा रहा है कि रिष्टे नाते भाई इंसान इंसाब जालिम जल्म किसी को भी किसी का एसास नहीं रहा हर कोई हराम हलाल के पैचान किये बगए किसी की भी घर्दन मार कर कामयावी की मंजिले तै करना चाहता है मेरे नभी ने फरमाया कि इंसान जिस तरह से हमाल करता है जमीन पर उसी तरह के फैसले आसमान से के जाते है यानि जमीन पर जो भी हो रहा है इसके फैसले आसमान पर हो रहा है इंसानी अमल का इसमें दखल ह ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियती तब्दिलियों के बात करी जा रही है पर क्यों इंसान ने सारे दुनिया के पालनहार को नाराज करने का कोई मौका छोड़ा हो लिहाजा जिस कदर आज दुनिया के मुक्तलिब जगों मुलकों पर सूखा गर्मी जंगलों में लगती आज और बार्ड जैसे आस्मानी बलायात आ रहे हैं इंसान को अपनी आउकात समझनी चाहिए अगर दुनिया की मुसिबतों से निजात पानी है तो सबसे पहले खाली के हकीगी को पहचानने की जूरूत है फिक्र मिल्लत कर क्यामत आने वाली है तेरी बरबादी के चर्चे है आस्मानों में इत्याद में देखने करें शुक्रिया अल्लाफीस